पिछले लेक्चर तक हमने अपना एथर्स कंप्लीट किया था चीके एथर्स के हमने प्रिप्रेशन केमिकल प्रॉप्टिस डिसकस कर ली हैं आज हम शुरू करेंगे साइकलिक एथर्स मतलब इपॉक्साइट या प्यार से हम इसको बोलते हैं ऑक्जिरेंस चीके पूरा शुर कॉमन नेमिंग और सबस्टिटिटिव आईपक नेमिंग भी डिसकस करेंगे चीके पूरा बिल्कुल बेसिक से लेके एकदम एडवांस डेवल तक जाना है आपको इस वीडियो को देखते साथ ही साथ अपने नोट्स भी प्रिपेर करने हैं पहले वीडियो को देखो बाद नोट्स बनाने जरूरी है अगर नोट्स नहीं बनाओगे तो एक बार समझ आ जाएगा लेकिन बाद में बहुत दिक्कत आती है चीके तो साथ साथ नोट्स जरूर प्रिपेर करने हैं चीके चलो आज का लेक्षर शुरू करते हैं चलते हैं मेरे लापटॉप स्क्रीन पर और शुरू करते हैं आज का लेक्षर